दोस्तो अभी अभी मैं ये कुड़े का पहार देख्के आ रहा हूँ बहुत शरम आती है दिल्ली देश की राजधानी है पूरी दुनिया भर से लोग दिल्ली में आते हैं और जब दिल्ली में आते हैं तो क्या देखते हैं कुड़े का पहार देखते हैं पूरी दुनिया में जब आप जाते हो, लंडन जाते हो, पैरिस जाते हो, तोकी ओ जाते हो, फलाना डिमका है, वाशिंग्टन, न्यू यॉर्क तो वहाँ पे आपको टूरिस्ट प्लेस दिखाई देती हैं, बड़े-बड़े साफ सुसरी चीजे, और जब दिल्ली आता है कोई, तो उसको ये कुड़े के पाहर दिखाई देती है। अधिश पतेल को हिरासत में लिया गया है, और अन्यका शारुक लोकी तलाश की जारी है, जो सरार है। दमो को पुलिस अधिक्षर सेहनिवार ने का पूरी घटना कथीत तोर पर, पतेल परिवार के एक महला के उत्पिडन को लेकर हुई, महिश एरिवार की शिकायत के आध अधिश में दलितों के सुरक्षा को लेकर इलाके में विरोत प्रदर्शन तेज हो गया है। को लोगों का सीना चाड़ा हो गया। हमें शरम नहीं आती है अपने काम दिखाने में इनको शरम आती है। तो इन्होंने क्या करा कूड़े के पहाड के चारों तरों पुलिस लगा दी कोई कूड़े का पहाड देखने ने इनसे बहु बेटियों की रक्षा नहीं होती कूड़े के पहाड की रक्षा कर रहे हैं पुलिस लगा के ये लोग इनसे इन से माँ बहनों की इजत नहीं बचाई जाती दिल्ली के लोगों का शरम से सर जुक जाता है जब कोई दिल्ली में आ के गुमता है और दिल्ली बड़ी गण्दी है यह यह लोग कहते हैं अभी इनके बहुत बड़े मंत्री आ ए अमिच्छा जी आया भी दस-पंदरा दिन पहले खूब का लिया देके गए मेरे को केजरीवाल पैसे नहीं देता है केजरीवाल पैसे नहीं देता हाई रे देदो रे पैसे रे मर गया रे पैसे रे पैसे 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 बस पैसे मांगते रहते हैं ये पैसे मनते रहते हैं ये लोग पैसे दे दो रहे हैं पैसे पंद्रा साल में इन्होंने दो लाख करोड रुपे खर्च कर दिये ये MCD ने इनका जो बजट बनता है दो लाख करोड रुपे खर्च कर दिये इन्होंने दो लाख करोड इसी साल का 15,000 करोड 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 क 2,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 नगर निगम को, केंदर सरकार ने कितने पैसे दिये, एक फूटी कोडी नी दी, नया पैसा नी दिया, एक पैसा नी दिया, पंदरा साल में नगर निगम को केंदर सरकार ने, केंदर सरकार ने एक नया पैसा नी दिया, तुम कैसे कह सकते हो, तुम हमारे उपर प्रश्न कैसे उठा सकते हूँ, मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, दिल्ली की मा बहनों से पूछना चाहता हूँ, तुम्हारे बच्चों के लिए मैंने स्कूल बनवाया, तुम्हारे बेटे ने तुम्हारे परिवार के बच्चों के लिए स्कूल बनवाया, शिक्षा का इंतिज पूछना चाहता हूं बुझूर्गों से पूछना चाहता हूं तुम्हारा बेटा बनके श्रवन कुमार बनके तुम्हारे को तीर्थ या द्यात्र करा करा के लाए था मैं आज ये तुम्हारे बेटे को गंदी-गंदी कालियां दे रहे हैं मैं दिल्ली की माँ बेहनों से, माताओं से, बुजुर्गों से पूछना चाहता हूं बरदास्त करोगे इस बार दिल्ली की सफाई के उपर चुनाव होगा दिल्ली के दो करोड लोगों कोई कठ्था होना है सारे जने कठ्थे हो जाओ सारे जने और जितने बीजेपी वाले हैं एक एक घर जाना बीजेपी वालों के उनका दिल जीत क्या ना है उनसे लड़ाई नहीं करनी दिल्ली के अंदर एक भी बीजेपी वाला नहीं रहेगा सबका दिल जीतेंगे हर एक का दिल जीतना है लडाई नहीं करनी सबसे यही कहना है कि जी इन्होंने कुछ नहीं दिया 15 साल वोट देके देख लिया अपनी पार्टी में रहो चाहे हम यह नहीं कह रहें बीजेपी छोड़ गया हो अपनी पार्टी में रहो लेकिन एक बार केजरिवाल को मौका देके देखो एक बार केजरिवाल को मौका देके देखो दिल्ली के सफाई ना करें पांच साल में हम दिल्ली साफ नहीं करें हमें अगली बार वोट मत देना और उन्हेंने पूरी कोशिश करी ये जितनी राक्षसी शक्तियां हैं असूरी शक्तियां ये सारी कठी हो गई हैं हमारे खिला इन्होंने पूरी कोशिश करी पंजाब के बाद जब दिल्ली नगर नि गम को एक करेंगे, हमने का करलो जी फिर आब इनोंने डिलिमिटेशन करिये बता रहे हैं सारे बीजेपी के एरिया इकठे कर दिये आम आजमी पार्टी के एरिया लग कर दिये इनको लगता इनको सीटे आ जाएंगी अरे इस बार तुम्हारे BJP वाले भी तमको vote नहीं देने वाले और ये जितने वहाँ पर विरोध कर रहे हैं अपुल के उस बार खड़े हैं मेरे ख्याल से जितने विरोध कर रहे हैं उनको कहना चाहता हूँ विरोध कर रहे हो मेरा कर लो कोई दिक्कत नही है लेकिन तुम्हारे बच्चों की शिक्षब मैं दूँगा, तुम्हारे बच्चों की पढ़ाई मैं दूँगा तुम्हारे बच्चों को तो केज़री वाली पढ़ाएगा तुम्हारे घर में कोई बिमार हुआ कल को तुम्हारे घर में कोई बिमार हुआ कोई बीजेपी वाला पूछने नहीं आएगा केजदी वाल तुमारे दवादारों का इंतजाम करेगा मेरे को गाली देनी है न दे लो लेकिन एक दिन जरूर आएगा जब ये सारे बीजेपी वाले आमादमी पार्टी में शामिल होंगे एक दिन जरूर आएगा जादूगरू में जादूगर दिल जीतना जानता हूँ लोगों के काम करेंगे लोगों के सुख दुख में काम आएंगे लोगों का दिल जीतेंगे इनकी तरह काले जंडे लेके हम खड़े नहीं होंगे हम एकाले जंडे लेके खड़े होने की जुरूरत नहीं है हम पुन्य कमाते हैं हम लोगों का दिल जीत रहते हैं 5 साल पहले जब दिल्ली के अंदर हम पूरा पहला चुनाव लड़े थे 7 साल पहले लोग कहते थे BJP के इतने वोट तो बीजेपी के आज दीरे-दीरे-दीरे करके हमने सब का दिल जीत लिया, IK करके सब का दिल जीत लिया कॉंग्रेस तो जीरो हो गई और वो दिन दूर नहीं है जब बीजेपी भी जीरो हो जाएगी दिल्ली के अंदर आज आप ये कूडे का पहाड जो है बड़ी शरम आती है बड़ी शरम आती है इस कूडे के पहाड से आज हमें कसम खाके जानी है दिल्ली के दो करोड़ लोग कसम खाएंगे कि आने वाले MCD के चुनाव के अंदर हम पार्टी बाजी भूल जाएंगे कौन किस पार्टी से भूल जाओ एक मौका सारे जने दिल्ली के लिए देश के लिए दिल्ली के सफाई के लिए दिल्ली को कूड़ा मुक्त करने के लिए वोट देंगे और अभी इन्होंने प्लानिंग करी है 16 कूड़े के पहाड और बना रहे हैं यह जो कूड़े का पहाड है अब बता रहे हैं अनस्टेबल हो गया इसके उपर और कूड़ा नहीं जा सकता अगर और कूड़ा डालेंगे तो यह कॉलाप्स हो जाएगा इसलिए अभी यहां नया कूड़ा नहीं डाल सकते तो दिल्ली में जगे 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 16 जगे इन्होंने प्लानिंग करी है कूड़े का पहाड बनाने की तो यह कोई बीजेपी वाला उसको बोल देना कि कल को तेरे घर के बगल में कूड़े का पहाड बन गया तब पता चलेगा बीजेपी कैसे बार्टी है भारत मता की